आज से पाँच साल पहले मोबाइल फ़ोन के अंदर innovation बहुत ज़्यादा होता था। यहाँ पे मोबाइल फ़ोन का डिस्प्ले अच्छा हो रहा था, नई नई चीज़ें आ रही थी, फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के नीचे जा रहा था, पोर्ट्रेट मोड हो रहा था, यहाँ पे नाइट मोड आ रहा था, यहाँ तक कि मोबाइल फ़ोन के अंदर चार्जिंग स्पीड बढ़ रही थी, यानी कि हर एक जगह innovation था। लेकिन एक ऐसा समय आ चुका है आज के समय में जहाँ पे इन सब के ऊपर इतना ज्यादा फोकस होता नहीं है, कुछ नई चीज देखने को मिलती नहीं है और मोबाइल फोन में सिर्फ एक ही चीज है, वो है Artificial Intelligence. यानी कि AI एक ऐसी चीज बन के रखे है मोबाइल फोन में जो कि कभी-कभी देख के हंसी भी आती है कि यार वाकई में क्या इन सब की सच में जरूरत है या फिर कंपनियां सिर्फ घुमा फिरा के हमें वही चीज चिपका रही है। क्योंकि आज के समय में क्या हो गया कि मोबाइल फोन के हर एक फीचर के नाम पे AI लगा दी गई है। चाहे पोर्ट्रेट मोड के बारे में बात करें, उससे AI पोर्ट्रेट मोड बना दिया जाता है, एचडीआर को AI एचडीआर बना दिया जाता है, नाइट मोड को AI नाइट मोड बना दिया जाता है। अब यार एक ऐसी चीज है यार Artificial Intelligence की इसका जरूरत से ज्यादा यूज होने लगा। और सरप्राइजिंग चीज है कि हर कंपनी AI के बारे में ज्यादा बात करती है, इस बारे में कम बात करती है कि एग्जैक्टली उसने मोबाइल फोन के अंदर यहाँ पर डाला क्या है, क्या नई चीजें कर रही है। आपको नए पैकेट में पुरानी चीजें देंगे, लेकिन उसके ऊपर हम AI का स्टिकर लगा देंगे और आपसे ज्यादा पैसे लेंगे। जब मैं यहाँ पे Artificial Intelligence का लिटरली यूज केस देखता हूँ मोबाइल फोन में, तो कई बार लगता है कि सच में क्या इसकी जरूरत है, क्या वाकई में इसे लोग इतना यूज करने वाले हैं। इवन एक सरप्राइजिंग मैं बताता हूँ, thanks to Google Gemini, यहाँ पे ज्यादातर जो AI features होते हैं ना, ये आपके पुराने फोन्स में भी आ जाएंगे। लाइव ट्रांसलेशन की बात करें, सर्कल टू सर्च की बात करें, इस टाइप की काफी सारी चीजें आपके पांच साल पुराने फोन में भी चलेगी। क्योंकि अभी भी जो AI है, जो कंपनी ज्यादातर शोकेस कर रही है ना, यहाँ पे इसका यूज सर्वर साइड पे होता है, यानी कि मोबाइल में ऑन डिवाइस AI बहुत ही कम यूज की जाती है, उसकी तुलना में Artificial Intelligence जो सर्वर पे रन कर रही है वहां पे की जाती है। इस वजह से टेक्निकली सिर्फ एक ऐप बना के हर दूसरे फोन में इस चीज को डाला जा सकता है। अगली चीज है कि जब मोबाइल फोन में कभी AI आएगी, यार ऑलरेडी AI है और कुछ मोबाइल फोन और उनके प्रोसेसर कंपैटिबल है, लेकिन प्रॉब्लम है कि मोबाइल फोन कंपनी इसका यूज नहीं कर रही। चाहे मैं बात करूं स्नैपड्रैगन के eight gen three, eight S gen three is capable है कि यहाँ पे एक इमेज जनरेट कर सकते हैं सिर्फ एक टेक्स्ट प्रॉम्प्ट देके। लेकिन कितने फोन्स हैं जिसके अंदर आपको एक फीचर देखने को मिलता है कि आपने कुछ टैग किया, आपको एक इमेज जनरेट मिल गई। फोन्स बहुत सारे हैं लेकिन कंपनी इसके ऊपर यहाँ पे बिल्कुल भी काम नहीं कर रही। इसके अलावा बात यह कि Artificial Intelligence मोबाइल में आएगी, लेकिन उतने बड़े लेवल पे उतना बड़ा यूज केस क्रिएट नहीं कर पाएगी जितना आप लोग सोच रहे हो। ऐसी छोटी सी कोशिश इस साल की शुरुआत में दो कंपनीज ने करी थी। ह्यूमेन का Ai pin याद है, रैबिट का आर वन याद है। यार इन सब के जब रिव्यूज आए थे तो पता चल गया था कि क्यों ये फेल हो गए। घुमा फिरा के ये भी एक smartphone ही थे और ये भी वही काम कर रहे थे जो कि smartphone करता है, बस इनका फॉर्म फैक्टर, रूप रंग इन्होंने यहाँ पे बदल दिया था। जो काम एक smartphone कर सकता है वो आप इनसे कर रहे हो और ये भी एफिशिएंटली कर नहीं पा रहे, तो इनका फायदा क्या हुआ? इवन जो ऐप या जो सॉफ्टवेयर ये लोग रन कर रहे थे वो भी एंड्रॉइड बेस्ड था और इसके अंदर भी जो AI यूज कर रहे थे वो भी इनके सर्वर पर रन हो रही थी और कुछ ऐसा इनके अंदर था भी नहीं जिसके साथ ये लोग यहाँ पे आगे चल के बढ़ सके। इसके बाद मोबाइल फोन कंपनीज देखती है कि Artificial Intelligence की मार्केट में हाइप है और इसी पे कैश इन करने की कोशिश करती है। AI का यूज करना, AI के बारे में बात करना कोई गलत चीज नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब मोबाइल फोन के अंदर जरूरत की चीजों पे ज्यादा AI के ऊपर ज्यादा फोकस होता है। और जहां पे आप innovation की बात करते हैं तो कई बार देखते लगता है कि मोबाइल फोन में AI के नाम पे जो innovation हो रहा था वो यहाँ पे खत्म हो गया। यहाँ पे अब बात नहीं की जाती इसकी कैमरा क्वालिटी, बैटरी लाइफ, इन सब के बारे में। हर जगह बात सिर्फ और सिर्फ AI की की जाती है। इवन एक सरप्राइजिंग चीज बताऊं, Artificial Intelligence एप्पल भी लाने वाली है और एप्पल इंटेलिजेंस के नाम से iPhone 16 में भी लेकर आएगी। लेकिन इस बार एप्पल भी ये कोशिश करेगी कि यहाँ पे iPhone का एक यूजर एक्सपीरियंस यूनिक दिया जा सके। लेकिन सच बात बताऊं क्या है, सच बात यह कि एप्पल को भी नहीं पता कि ये चीज यहाँ पे वाकई में सक्सेसफुल होगी कि नहीं। इवन ये भी रूमर आया कि एप्पल इंटेलिजेंस के जो सारे फीचर्स होंगे वो आपको अगले साल तक देखने को मिलेंगे। इवन हो सकता है कि कुछ समय के बाद इसके कुछ फीचर्स यहाँ पे पेड करें। लेकिन समझ में आती है बात वही आती है कि जब तक लोग इसका डे टू डे लाइफ में यूज नहीं करेंगे तब तक इस चीज को पेड नहीं कर सकते। यानी कि लोगों को पहले फ्री में देके आदत डाल दो और उसके बाद उससे पैसा बनाओ। हालांकि एप्पल के iPhone में कुछ चीजें मोबाइल फोन में की जाएंगी, कुछ चीजें सर्वर पे की जाएंगी और ऐसा ही बाकी सारे मोबाइल फोन्स में भी किया जाए। लेकिन जितना बड़ा बज़वर्ड या जो चीजें लोग दिखा रहे हैं ना उतना है नहीं। यहाँ तक कि आपको ये भी बता सकता हूँ कि AI जितनी इवॉल्व कर रही थी वो उतनी ऑलरेडी कर चुकी है। अब इसके अंदर ज्यादा बड़े इंप्रूवमेंट नहीं आने वाले। यानी कि जितना बड़ा यूज केस जनरेट हो सकता था, जो चीजें हो सकती थी वो अब हो चुकी है। अब इसके अंदर धीरे धीरे रिफाइनमेंट आएगा, धीरे धीरे चीजें बेटर होंगी आने वाले पांच से दस साल के अंदर। लेकिन जो मेजर जंप था वो हो चुका है। यहाँ तक कि AI के बारे में बात करें तो आज के समय वाकई में ये बहुत ही ज्यादा हाइप लगता है। एक जमाने में थ्री डी टीवीज ने भी ऐसी हाइप क्रिएट करी थी, वो भी आज के समय में नहीं देखने को मिलते। और बीच बीच में हर कुछ साल में कोई नई चीज आती है जिसकी एकदम से मार्केट में हाइप होती है और उसके ऊपर हर एक कंपनी कूदना चाहती है, उसको कैश इन करना चाहती है। लेकिन ये चीज लॉन्ग लास्टिंग सस्टेनेबल नहीं होती। इवन आपको बताऊं, आपने कितने शॉर्ट वीडियो, कितने रील्स देखी होंगे फ्री AI टूल्स की, लेकिन उसमें से कितने AI टूल आप वाकई में यूज करते हो ये बात है। देखो AI अच्छी चीज है, उसका यूज किया जाए। मोबाइल फोन में आ रही है, आपका पर्सनल असिस्टेंट बन रही है, आपका अगर डे टू डे काम अगर आसान कर रही है तो वो एक अच्छी चीज है। लेकिन आज के समय में कोई भी नए मोबाइल फोन से अगर मैं AI को निकाल दूं ना, तब भी वो फोन वैसे ही आप उसे यूज करेंगे जैसे नॉर्मली आप उस फोन को यूज करते हैं। और मेरी नजर में मोबाइल फोन को अगर बेटर बनाना है तो उसके यूजर एक्सपीरियंस और उन फीचर्स पे काम करना चाहिए जो आपके लिए काफी अच्छे हो, जैसे कि बैटरी का रिमूवेबल होना, मेमोरी कार्ड का होना फोन के अंदर, फोन के अंदर हेडफोन जैक का होना, इस टाइप के कुछ फीचर्स को अगर इंप्लीमेंट किया जाए तो यहाँ पे वो आपकी functionality को भी बेटर करेंगे और यूजर एक्सपीरियंस को भी बेटर करेंगे। लेकिन नहीं, कंपनी को इस पे काम करना ही नहीं है, उनको तो सिर्फ Artificial Intelligence पे काम करना है और AI का नाम दिखा दिखा के आपको एक नया फोन यहाँ पर बेचना है। वेल, सच्चाई तो बात है कि वाकई में AI जो है वो आज के समय में innovation को खत्म कर रही है। जहां एक जमाने में innovation बहुत अच्छा था मोबाइल फोन में, वही आज के समय में AI के नाम पे innovation इस लेवल पर आ गया कि आप सोच नहीं सकते। हर एक चीज को यहाँ पे डाउनग्रेड कर दिया जा रहा है मोबाइल फोन में और आपको बस बोला जा रहा है कि आप इसमें AI ले लो, जबकि लिटरली यहाँ पे AI का कोई रोल है भी नहीं उसके अंदर, तब भी ये चीज बेची जा रही है। खैर ये सारी चीजें चलेंगी, कुछ अच्छा इंप्लीमेंटेशन भी देखने को मिलेगा, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन अभी भी मैं बता रहा हूँ AI एक बहुत बड़ी हाइप है और जितना बड़ा इसे दिखाया जा रहा है शायद उतनी ज्यादा यूजफुल ना हो, ये मेरा एक स्ट्रॉन्ग प्रेडिक्शन रहेगा। और ऑलरेडी जो इवोल्यूशन हम AI में देख चुके वही रहने वाला है, इसके बाद जो इवोल्यूशन होगा वो शायद उतना बड़ा नहीं हो जितना हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और AI हार्डवेयर जो हम देख रहे थे कि एक ऐसा टेक्नोलॉजी ऐसा कुछ आ जाएगा मार्केट में जिससे यहाँ पे बिल्कुल हमें मोबाइल फोन की जरूरत पड़ेगी नहीं, तो यार वो भी लगता है कि उसका जमाना भी कभी नहीं आएगा। जो चीज वो लोग क्लेम कर रहे थे कि मोबाइल फोन को रिप्लेस कर देंगे, जबकि ऐसा कुछ है नहीं। बाकी आप लोगों से सजेशन ये रहेगा कि आप लोग भी स्मार्टली काम करें, देखें कि क्या हो रहा है मार्केट के अंदर, हाइप के अंदर ना फंसे, क्योंकि आज के समय में AI की हाइप बहुत ज़्यादा है। इवन काफ़ी सारी कंपनीज इसलिए भी कंफ्यूजन में आज के समय में कि चलो AI के बारे में बात हो रही है, लेकिन इनसे हम और ज़्यादा पैसा कैसा बनाएं। और Artificial Intelligence के ऊपर लोग भी अब इतने ज़्यादा डिपेंडेंट हुए नहीं है जितना कंपनीज को लग रहा था। इसलिए काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज इस समय ये भी सोच रही कि AI के अगर हम फीचर्स को पेड करेंगे तो आखिर कितने लोग होंगे कि उनके पेड फीचर्स के लिए यहाँ पे पैसा देना पसंद करेंगे। यार ये भी कुछ ऐसी चीज़ है जिसके जो जवाब शायद आने वाले समय मिलेंगे और शायद आने वाला जमाने एक डेढ़ साल में पता चल पाएगा कि Artificial Intelligence वाकई में काफी बड़ा हिट हुआ है या फिर बाकी जो कंपनीज है बैक आ जाएंगी ट्रैक पर और देखेंगे कि अब इसमें कुछ ज्यादा कर नहीं सकते, जो कर लिया था वो कर लिया, अब चलो दूसरी चीजों पे फोकस करते हैं। बाकी आप लोग कमेंट में बताइए क्या आपको भी ऐसे ही लग रहा है कि घुमा फिरा के वही सारी चीजें दोबारा से आ रही है मोबाइल फोन में, बस उसके ऊपर AI का टैग लगाया जा रहा है? ये वाकई में AI आप लोग को यहाँ पे यूजफुल लगती है? तो आप लोगों का जो ओपिनियन नीचे कमेंट बताइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.